तो दोस्तों आज का वीडियो एक होम थिएटर के ऊपर है, जो कि संतोष का होम थिएटर है। तो इसका प्रॉब्लम है, इसका साउंड नहीं आ रहा है और ये संतोष का मॉडल है S N T four nine four two. तो दोस्तों देखिए, इसका पिछले वाला जो ढक्कन है वो हमने खोल लिया है। तो इसका जो बोर्ड है, बोर्ड में हमको दिख रहा है, देखिए एक आईसी जो है कुछ जगह सफ़ेद हो गया और आईसी फट गया। तो दोस्तों ऐसे जब आईसी फट जाता है तो इसका कभी शॉर्ट सर्किट होने से ऐसा फटता है या हाई वोल्टेज आने से ये आईसी फट जाता है। तो और भी दो आईसी है वो फटा नहीं है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप हम चेक करेंगे कैसे आईसी को हम फॉल्टी माने, कैसे उसका वैल्यू हम चेक करें मल्टीमीटर से। तो वीडियो को आगे तक देखते रहिए दोस्तों, बहुत कुछ आ, सीखने को मिल सकता है आप लोगों को, तो स्किप मत कीजिए। हम दिखाएंगे आईसी को कैसे चेक करना है और इसको कैसे रिपेयर करना है। तो देखिए दोस्तों, इसका जो आईसी का लेग है वो हम कटर के मदद से काट लेंगे, क्योंकि लेग काटने के बाद डिसोल्डर जो पंपर होता है उससे आईसी को उठाना बहुत ही आसान होता है। तो आईसी उठाने के टाइम पे मैंने देखा है बहुत सारा बंदा जो है उसका जो फॉयल वो उखाड़ देता है। तो दोस्तों आईसी का उठाने का भी एक ट्रिक्स है, अगर आईसी का जो शोल्डर है वो बहुत ही ड्राई हो जाता है तब आईसी सही से उठता नहीं है, तब जाके आपको रीसोल्डर करना पड़ता है। उसके बाद डिसोल्डर पंपर से आसानी से जो है रंगा हट जाता है। तो देखिए मैंने आईसी को खोल के बाहर निकाल लिया हूँ, जो इसका शोल्डर था। तो अभी आईसी को खोल के हम बाहर निकालते हैं, उसके बाद हम दिखाएंगे दोस्तों। देखिए बहुत ही आसानी से ये बाहर निकल गया और इसका ऊपर में थोड़ा काला काला पेस्ट भी जम गया है, इसको भी हम साफ कर देंगे। और दोस्तों देखिए आईसी पूरा फट गया है, आधा फट के गिर गया है दोस्तों। तो और भी दो आईसी है, हम अभी इसमें आईसी नहीं डालेंगे, पहले इसको चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रखने के बाद जो कि मीटर का रेड वाला प्रॉब है, आईसी का मिडिल वाला पिन में रखेंगे। रखने के बाद ब्लैक प्रॉब से हम आईसी का और भी दो दो पिन है ऊपर नीचे, हम उसका वैल्यू चेक करेंगे। तो उसमें दोस्तों 300, 350 या 500, 550 जो भी वैल्यू आता है ऊपर नीचे दोनों पिन में ही सही से आना चाहिए। थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन उसमें देखिए ये वाला जो पिन है इसमें वैल्यू नहीं दिखा रहा है। मैं फिर से चेक करके दिखाता हूँ। देखिए इसका जो ग्राउंड में तो मैं लगा दिया है रेड प्रॉप को, ब्लैक प्रॉप को ऊपर नीचे चेक कर रहा हूँ, तो एक पिन में हमको वैल्यू नहीं मिल रहा है दोस्तों। तो वैल्यू नहीं मिल रहा है, ये वाला आईसी भी ख़राब है दोस्तों। आप ऐसे इसको सेट करके आप चला दोगे तो फिर से ये ख़राब हो जाएगा या शॉर्ट हो जाएगा। तो हम इस आईसी को खोल के बाहर निकालेंगे, बाहर निकाल के भी आपको चेक करके दिखाएंगे। कभी-कभी क्या होता है, बोर्ड में आईसी रहने से भी आप चेक करके पता नहीं चलेगा कि आईसी ख़राब है, क्योंकि उस टाइम दूसरा आईसी या सर्किट का भी ओम्स दिखाता है दोस्तों, तो सही तरीके से पता नहीं चलता है जब तक आईसी को बाहर निकाल के आप लोग चेक नहीं करते हो। तो बोर्ड में रह के भी कभी-कभी चेक हो जाता है, लेकिन मैं इसको फिर से बाहर निकाल के चेक करूँगा। तो मैं डिसोल्डर पंपर के मदद से अब आईसी का जो रंगा है वो हटा लेता हूँ। अगर सही से आपको नहीं हट रहा है तो उसमें फिर से आपको सोल्डरिंग करना पड़ेगा। उसके बाद आप डिसोल्डर पंपर से जो सोल्डर को हटाओगे तो आसानी से वो हट जाएगा दोस्तों, क्योंकि रांगा जब ड्राई हो जाता है तब उठाने में बहुत प्रॉब्लम होता है, वो सही से पिघलता नहीं है। तो देखिए इसका जो पांचों पिन है हमने इसको रांगा हटा दिया है। अभी आईसी जो है आसानी से बाहर निकल जाएगा दोस्तों। और दोस्तों ये आईसी है T D A two zero three zero. तो ये देखिए इसका नंबर। और दोस्तों अभी आईसी को हम कंटिन्यू मोड में रख के ही चेक करेंगे। देखिए रेड प्रॉप को ग्राउंड में मैं पकड़ लिया, अभी ब्लैक प्रॉप से हम इसका ओम्स नाप रहे हैं। तो देखिए जो डाई वाला निचले वाला पिन है उसमें वैल्यू नहीं आ रहा है। तो अभी जो है दूसरा आईसी में वैल्यू आ रहा है। तो अभी हम शॉर्ट भी चेक कर लेंगे इसी तरह बोर्ड में। तो देखिए इसमें भी कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है हमको। अभी वोल्टेज भी नाप लेंगे डीसी ट्वेंटी मोड में रख के। तो देखिए तीस वोल्ट आ रहा आ रहा है। तो तीस वोल्ट आ रहा है तो वोल्टेज का जो प्रॉब्लम तो नहीं है दोस्तों, वोल्टेज सही आ रहा है। अभी दूसरा भी हम चेक कर लेंगे जो ऐसी फट गया था, तो इसमें भी दोस्तों हमको तीस वोल्ट आ रहा है। तो देखिए अभी जो वोल्टेज आ रहा है तो सही है। अब हम इसमें जो है आईसी को डाल सकते, प्रॉब्लम नहीं आएगा अभी। तो हर वक्त आईसी डालने से पहले आप वोल्टेज को चेक कर लीजिए।
और उसका शॉर्टिंग वगैरह भी चेक कर लीजिए, तो उसमें क्या होगा सही से वो वर्क करेगा। और दोस्तों आईसी में ज़रूर हीट सिंक लगाइए, क्योंकि आईसी बहुत ही गर्म होता है और ये गर्मी जो है हीट सिंक से बाहर निकल जाता है आईसी से, तो इसी कारण आईसी फटता नहीं है। अगर ज़्यादा गर्म हो जाता है, आप लोग हीट सिंक पेस्ट नहीं लगाते हो तो तब जाके आईसी ऐसे फट सकता है। तो मैं दोनों आईसी में हीट सिंक पेस्ट लगा दिया हूँ। अभी नट बोल्ट हम लगा देते और आईसी के साथ जो हीट सिंक प्लेट है। तो दोस्तों और एक बात है, इस आईसी का हीट सिंक पेस्ट लगाने के बाद इसका जो नट बोल्ट है ज़्यादा मत कसो, जितना मतलब आपको लगे ठीक लगे सही लगे उतना तक ही कस दो, क्योंकि ज़्यादा कसने से भी आईसी ख़राब हो सकता है। थोड़ा प्रेशर पड़ने से ये अंदर से फट सकता है। तो उसमें क्या होगा, उसमें होगा आपका दो घंटा चलेगा या दो दिन चलेगा, उसके बाद फिर से आईसी ख़राब हो जाएगा। तो उसको अपने हिसाब से कस दो जितना कस सको, लेकिन ज़्यादा उसका नाट जो है वो कसो मत, क्योंकि ज़्यादा नाट कसने से आईसी के ऊपर अगर प्रेशर पड़ता है तो आईसी अंदर से फट सकता है। उसके बाद उसमें कनेक्शन दोगे तो आईसी पूरा फट के अलग हो जाएगा। तो देखिए मैंने दोनों आईसी लगा दिया है। अभी इसको हम सोल्ड करेंगे, तो इसको जल्दी से हम सोल्ड कर लेते हैं। पांचों पिनों को हम सोल्ड कर लेंगे। सोल्ड करके थोड़ा साफ कर लेंगे दोस्तों, जो कि लिक्विड से इसको अच्छे से इसके अंदर जो ऊपर जो रंगा था वो हमने सूखा ब्रश से साफ कर दिया। अभी लिक्विड से इसको साफ करेंगे, क्योंकि दोनों पिन अगर शॉर्ट हो जाता है तो उसमें भी आईसी ख़राब होने के चांस होता है दोस्तों। तो देखिए अच्छे से आप इसको लिक्विड से साफ कर दीजिए। तो साफ करने के बाद अभी ये मेरा जो बोर्ड रेडी हो गया दोस्तों। तो अभी इसमें क्या करेंगे, हम इसमें 220 वोल्ट देंगे होम थिएटर में, और आउटपुट जो सेक्शन है उसमें एक स्पीकर लगा के हम चेक करेंगे कि इसके चारों जो है आ, स्पीकर का कनेक्शन आ रहा है। तो ये दोस्तों संतोष का जो है 4.1 होम थिएटर है दोस्तों।
तो देखिए एक वायर ग्राउंड में और एक हम आईसी का कनेक्शन में दे दिया हूँ। अभी इसमें 220 वोल्ट हम देंगे होम थिएटर में। अभी मेरा होम थिएटर चालू हो गया। तो देखिए इसका जो स्पीकर का ऊपर जो मैंने रखा है एक स्विच का लॉक, तो वो देखिए हिल रहा है। तो मतलब ये अच्छे से चल रहा है दोस्तों। ये देखिए चारों पिन में जो है बारी बारी करके मैं एक एक करके दिया हूँ, तो मेरा आउटपुट का चारों सेक्शन काम कर रहा है। तो okay, thank you watching my video.